जो भी राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, जो भी राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, अवध, ठीक है, उनके लिए अयोध्या यूनिवर्सिटी भी बोला जाता है इसको। तो उनके लिए हम 2022 में आने वाले क्वेश्चन दे रहे हैं, जो BA 1st semester के स्टूडेंट है उनके लिए। बेटा ये साइकोलॉजी का पेपर आप देख रहे हैं, इसमें आपको केवल पंद्रह क्वेश्चन से पंद्रह से सोलह क्वेश्चन होंगे। आप इन क्वेश्चनों को टिक लगा लो अपने बुक नोट्स गेस पेपर में, ठीक है, और उनको याद करके आप 85% प्लस लेके आएंगे बेटा, 85% प्लस, समझ रहे हो। तो इन क्वेश्चनों के अलावा कुछ और मत पढ़ना, जो मैं आपको बता रहा हूँ बस इतना पढ़ना है, बाकी कुछ और नहीं देखना है। ध्यान से देखो सभी लोग, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर देना, और कोई भी दिक्कत आ रही है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। कोई भी दिक्कत आ रही है बेटा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो सभी लोग, ठीक है बेटा, समझ रहे हैं आप सभी लोग। हम्म, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है सभी को वीडियो को। हम्म, चलो देखते हैं बेटा, इस क्वेश्चन को सभी लोग टिक लगाएंगे अपने बुक नोट्स गेस पेपर में जिसमें तैयारी कर रहे हैं। <clears throat> देखो पहला क्वेश्चन सभी लोग लगाएंगे, जिसे कहते हैं मनोविज्ञान का अर्थ क्या होता है। मनोविज्ञान के अर्थ के बारे में सभी लोग याद करेंगे। मनोविज्ञान का अर्थ मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको याद करेंगे। उसके उद्देश्य के बारे में, प्रकृति और अध्ययन के बारे में आप याद करेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। साथ ही साथ व्यवहार अध्ययन किसे कहते हैं, इसका वर्णन, इसे हम उपागम भी बोलते हैं। व्यवहार अध्ययन का उपागम मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये पूछ लेते हैं आपसे, ठीक है। अवधान क्या होता है, अवधान की परिभाषा को याद करेंगे, अवधान क्या होता है उसकी विशेषता को याद करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है प्रत्यक्षीकरण क्या होता है, प्रत्यक्षीकरण के कारक क्या होते हैं, कौन कौन से कारक हैं, उनकी विशेषताएं क्या हैं, आप ये याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है बेटा प्रत्यक्षात्मक जो स्तरता होती है, इसे हम भ्रम भी बोलते हैं, उसके प्रकार और उसके सिद्धांत के बारे में, ये क्वेश्चन को टिक लगा लेना अपने बुक नोट्स गेस पेपर में, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में होता है सीखना क्या होता है, इसकी प्रक्रिया के बारे में, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और सीखने की क्रिया, देखो सीखने के सिद्धांत के बारे में पूछ लेता है, सीखने का सिद्धांत क्या होता है, ठीक है, प्रक्रिया और सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट है। स्मृति क्या होते हैं, स्मृति किसे कहते हैं ये देखेंगे, और इसके कितने प्रकार होते हैं, मतलब कि अंग कितने होते हैं स्मृति के, वो याद करेंगे। और बुद्धि क्या होती है आप देते हैं बुद्धि, बुद्धि की परिभाषा और बुद्धि के प्रकार, ठीक है, और बुद्धि का परीक्षण किस प्रकार से किया जाता है उसको वर्गीकरण आप करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, लगा लो बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है व्यक्तित्व क्या होता है, व्यक्तित्व की परिभाषा, उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, इसको याद करेंगे। प्रेरक और अभिप्रेरक में देखो प्रेरक, देखो अभिप्रेरक को ही प्रेरक, देखो प्रेरक को अभिप्रेरक बोला जाता है, ठीक है, जिसे मोटिव बोलते हैं। मोटिव का अर्थ क्या होता है, उनके प्रकार के बारे में याद करेंगे, ठीक है। संवेग विचार क्या होता है, संवेग विचार के बारे में परिभाषा और व्यवहार के, इसको छोड़ देना, संवेग विचार के बारे में देख लेना है, ठीक है। संवेग के प्रमुख सिद्धांत कौन कौन से हैं वो आप याद करेंगे। जेम्स लॉजे सिद्धांत की आलोचना के बारे में याद करेंगे। जेम्स जो लॉजे थे उनकी जो कह सकते हैं आलोचना क्या क्या है उसके बारे में याद करेंगे। मनोविज्ञान व्यवहार की सम, जो, जो भी मनोविज्ञान है उस विज्ञान के समझ, समझाना है, मतलब उसे व्यवहार को समझाना है कि मनोविज्ञान का जो व्यवहार है वो कैसा है, उसको आप याद करेंगे, ठीक है। <clears throat> उसके बाद में हुआ निरीक्षण विधि तथा प्रयोगात्मक विधि के बारे में, निरीक्षण विधि क्या होती है, प्रयोगात्मक विधि क्या है, इन दोनों के बारे में अंतर देख लेना है। दीर्घकालीन स्मृति के बारे में याद कर लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, इसको छोड़ देना है। व्यक्ति के जीवन में जो विस्मरण का महत्व है उस महत्व के बारे में देख लेना है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। बुद्धि लब्धि का अवधारणा मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। मानसिक आयु क्या होती है आप इसको पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, रट लेना ये जो आपका एग्जाम होने वाला है अभी हाल ही में जनवरी फरवरी में, ठीक है। उसके बाद में है कि सामूहिक वृद्धि का परीक्षण के बारे में याद करके जाएंगे। अच्छे व्यक्तित्व की विशेषता क्या होती है, अच्छे व्यक्तित्व की, अच्छी व्यक्ति है उसकी विशेषता क्या होती है वो आप याद करके जाएंगे। और अंतर्मुखी और बहुमुखी व्यक्ति में अंतर पूछ लेता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। भूम इसको देखो, इसको छोड़ो सबको, ठीक है। व्यक्ति के जीवन के संवेग का महत्व, इसको छोड़ो। बस ये क्वेश्चन थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन जो आपको मैंने बताए हैं। इन क्वेश्चन के अलावा आपको कुछ और नहीं पढ़ना है। ये थे दो, आप केवल इन क्वेश्चनों को रट के चले जाना, आपको फेल करने वाला कोई नहीं है, इस बात को याद रखना। इन क्वेश्चन के अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है। Thank you for watching this video. Channel को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you.